हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। ERAWORLD में आपका स्वागत है और पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं। आज हिंदी का लेक्चर है। आज आज हम लोग हिंदी पढ़ेंगे। जैसा कि जानते हैं कि जो है थोड़ा सा जो है व्यस्तता के कारण जो है लगातार वीडियो नहीं मिल पा रहा है, लेकिन अब कोशिश यही की जाएगी कि जो है लगातार आप लोगों को वीडियो मिलता रहे, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। और प्लस जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो है लगातार जो है हिस्ट्री का, पॉलिटी का और करंट अफेयर का वीडियो हमारा जा रहा है। बस चैनल को जो है आप लोग थोड़ा सा प्यार और सहयोग बनाए रखिए और आगे बढ़ाइए। हमारा भी परिवार थोड़ा सा बड़ा बढ़े और हम लोग चाहते हैं कि जो है आप लोगों को अच्छे से अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करें। ये हमारे चार नंबर दिए गए हैं और नंबर से संपर्क करके जो है आप किसी भी जो है कोर्स से जुड़ सकते हैं या फिर जो है टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। फ्री क्विज होती है ग्यारह ए एम पर, जो है वहाँ पर आकर के फ्री क्विज कीजिए, ठीक है। बाकी लगातार आप लोग बने रहिए और लेक्चर जा रहे हैं और कमेंट के माध्यम से अपने सुझाव ज़रूर देते रहिए, शेयर कीजिए दबा करके अपने दोस्तों के बीच। आज हिंदी का हमारा आठवां लेक्चर है और आज हम लोग जो है वचन पढ़ेंगे। चलिए आप लोगों का मैं यही कोशिश करूँगा कि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा जो है कम समय में और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है आप लोगों को मिल जाए। आइए देखते हैं हिंदी के लेक्चर में आज हमारा जो टॉपिक है वो वचन है। वचन जैसा कि आप लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे होंगे, nine tenth and eleven twelfth में भी हिंदी में जो पढ़े होंगे, तो वचन का क्या मतलब होता है कि जैसे एक वचन, एक वचन और बहुवचन। बहुवचन इसमें क्या होता है एक वचन और बहुवचन में? एक वचन का हमारा मतलब किसी एक व्यक्ति चीज़ को क्या कर रहा है, शो कर रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे जो लिखा गया है, शब्द के जिस रूप में एक से अधिक का बोध होता है, हिंदी व्याकरण में उसे वचन कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया के रूप में बोध होता है। तो जैसे लड़का भागता है, लड़के भागते हैं, इसमें कुछ नियम कानून जो लागू होता है उसके बारे में हम थोड़ा सा बताना चाह रहे हैं। जैसे अकारांत, अकारांत की अगर बात की जाए, अकारांत में आ आ रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से उकारांत होता है, उकारांत होता है, इसमें क्या आता है, उ आता है, ठीक है। इसी प्रकार से औकारांत होता है। जो लोग जो है नोट करना चाहते हैं नोट करते रहें, नोट्स बनाते रहें। औकारांत में क्या आता है, औ आता है, औ आता है, औ, ठीक है। इसी और लास्ट में जो प्रत्यय बहुवचन बनाने के लिए जोड़ा जाता है वो क्या जोड़े जाते हैं, ए जोड़े जाते हैं। ये क्या होता है, एक प्रत्यय होता है। ठीक, अकारांत, उकारांत, औकारांत। अकारांत में आ, उकारांत में उ, औकारांत में औ आता है और बहुवचन बनाने के लिए ए शब्द का प्रयोग किया जाता है, ए। अब एग्जाम्पल देखते हैं, आप लोगों को थोड़ा सा एग्जाम्पल बताएं, एग्जाम्पल क्या हो सकता है। जैसे कि अगर देखा जाए एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे महिला, तो ये कैसा है, अकारांत है। मैं लिख रहा हूँ महिला, महिला क्या है, अकारांत है, तो इसका बहुवचन क्या हो जाएगा, महिलाएं। चंद्रबिंदी लगाना बिल्कुल मत भूलना, महिला महिलाएं। जैसे कहीं पे लिखा गया माता, माता ये भी अकारांत है, तो क्या हो जाएगा, माताएं हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, माता का हो जाएगा माताएं। जैसे आपको कहा गया कि दवा, दवा का क्या हो जाएगा, दवाएं। ठीक, ये अकारांत वाला शब्द समझ में आया। अब यहीं पे अब अपवाद के स्वरूप में अगर थोड़ी सी बात बताएं, अकारांत आप लोगों की समझ में आया, महिला का महिलाएं, माता का माताएं, दवा का दवाएं, हो गया। अब इसी में एक अपवाद आता है, जिसे महिला का लिख दिया गया। अभी लड़का दिया जाता है तो लड़का का लड़काएं नहीं होता है, लड़का का लड़के होते हैं। तो ये क्या होता है, यह एक अपवाद होता है। अपवाद में क्या होता है कि ए की जगह पे सिर्फ ए जुड़ता है। जैसे शब्द हैं अपवाद लड़के, जैसे लड़का है, अब लड़का का क्या बनेगा, लड़के। ठीक, अब कपड़ा है मान लो, कपड़ा का क्या बनेगा, कपड़े। ठीक है, इसी प्रकार से मान लो मुर्गा है, मुर्गा का क्या बनेगा, मुर्गे। ठीक है, ठीक, ये किस में आ रहे हैं, अपवाद में आ रहे हैं, अकारांत के अपवाद में आ रहे हैं। कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जिनमें जो है स्वर का क्या होता है, अ, जो हमारा अ होता है अ, इसका क्या होता है, लोप होता है। तो इसमें भी, इसके भी बहुवचन बनाने में ए का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखना। जब किसी ऐसे शब्द में अ स्वर का क्या होता है, लोप होता है, उसके भी अंत में ए शब्द का प्रयोग किया जाता है बहुवचन बनाने के लिए। जैसे, जैसे हम नहर, नहर, अब बताइए नहर का क्या होगा, नहरें, अंक बिंदी लगाना मत भूलना। गाय, गाय, पढ़िए, गाय का क्या हो जाएगा? गायें हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? जैसे आपको दे दिया गया दीवार, समझ में आ रहा है ना? दीवार का क्या हो जाएगा? दीवारें। समझ में आया? तीन चीज़ें हमने आपको इसमें बताई। अकारांत आ में जब भी आ रहा है अकारांत, जैसे महिला का महिलाएं हो जा रहा है, माता का माताएं हो जा रहा है, दवा का दवाएं हो जा रहा है। इसी प्रकार से अपवाद स्वरूप में हमने कहा कि जैसे लड़का का लड़काएं नहीं होगा, लड़का का लड़के होगा, लड़के, कपड़ा का कपड़े होगा, मुर्गा का मुर्गे होगा। उसी प्रकार से जब हमारा स्वर आ का लोप हो रहा है तो वहाँ पे क्या जुड़ रहा है? वहाँ पे हमारा ए जुड़ जाए। जैसे नहर, आ का लोप हो रहा है कि नहीं? नहर, गाय, दीवार, और यहाँ पे क्या जोड़ा जा रहा है? ए जोड़ा जा रहा है। जैसे नहर का नहरें, गाय का गायें, दीवार का दीवारें। ये चीज़ समझ में आई। अब आते हैं हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं अपने इकारांत शब्द पर। इकारांत पर यहाँ में जैसे कि छोटी ई हो या बड़ी ई हो तो यह क्या हो जाता है? या में बदल जाता है, या में। जैसे एग्जाम्पल जैसे नारी, नारी, नारी का क्या हो जाएगा? नारियाँ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? नारियाँ। इसी प्रकार से आपको दे दिया गया, बताइए डिबिया, डिबिया का क्या हो जाएगा? डिब्बियाँ, डिब्बियाँ हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको दे दिया स्त्री, स्त्री का क्या हो जाएगा? स्त्रियाँ। ठीक है, ये चीज़ आप आप लोगों की समझ में आ गई होंगी उम्मीद कर। जैसे निब्बा, निब्बा निब्बियाँ, निब्बी निब्बियाँ, ठीक ठीक है। तो इकारांत में ई या या जुड़ जा रहा है। तो आप लोगों की ये समझ में आया अकारांत इकारांत जो हमने आपको समझाया। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा थोड़ा कुछ नियम कानून होते हैं उसके बारे में हम आपको बताते चलें। जैसे कुछ शब्द हमेशा बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं, कुछ शब्द हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होते हैं, ध्यान रखना। वो कौन-कौन से शब्द हैं? जैसे आंसू, आंसू, अब एक आंख से तो कोई रोने वाला है नहीं, रोएगा तो दोनों आंख से रोएगा, तो ये शब्द बहुवचन में ही प्रयोग होगा। आंसू हुआ। केस बोला जाता है या बाल बोला जाता है, अगर बात की जाएगी तो एक बाल की तो बात की नहीं जाएगी, जो है सर के सारे बाल की बात की जाएगी। समाचार पढ़ते हैं, एक ही न्यूज नहीं पढ़ा जाता, सभी न्यूज को पढ़ा जाता है, समाचार हो गया जो है। बाकी जैसे प्रजा हो गया, प्रजा भी हमारी क्या है, बहुवचन है। प्राण सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट नोट कर लेना, ये प्राण हमेशा बहुवचन में प्रयोग होता है। लोग, हमेशा बहुवचन में प्रयोग होते हैं। कुछ शब्द उनको जो भी आपके पास बुक होगी, एक बार मैं आपसे यही कहूँगा कि जो है एक बार उस बुक में जो ये सारे जो एग्जाम्पल हैं जो हमेशा जो है बहुवचन में प्रयोग होते हैं, वो एक वचन में प्रयोग होते ही नहीं हैं। उन शब्दों को आप लोग एक बार देखने की कोशिश कीजिएगा और प्रैक्टिस लगाने की कोशिश कीजिएगा। वैसे हम जो है पूरी प्रैक्टिस करवाएंगे, लेकिन समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमारे हमेशा बहुवचन में प्रयोग किए जाते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये चीज़ें भी आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। दूसरी बात, अब एक और चलते हैं, एक और चीज़ बताते हैं आप लोगों को। हमेशा एक वचन का प्रयोग होता है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमेशा एक वचन में होते हैं। कैसे होते हैं? हमेशा एक वचन में होते हैं। जैसे क्रोध, भाई क्रोध किसी एक को ही आएगा। आग, जनता, अभी देखिए वहाँ आपने लोग देखा, लेकिन जनता जो है हमेशा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लेना। जनता एक वचन में प्रयोग होती है। पानी, ठीक है, प्रेम, ये हमेशा एक वचन में होता है। हवा, दूध, ठीक है, सामान, सामान भी जो है एक वचन में प्रयोग होता है, ध्यान रखना। ये सारी चीज़ें कैसे होती हैं? क्रोध, आग, जनता, पानी, दूध, प्रेम, हवा, सामान, ये सब चीज़ें हमेशा एक जो है एक वचन में प्रयोग की जाती हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा चीज़ों को। जैसे अब इसी में इसी शब्द को ले ले लिए कि सम्मान या आदर दिखाने के लिए बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। जैसे भीष्म पितामह तो ब्रह्मचारी थे, गुरुजी आज नहीं आए हैं, शिवाजी सच्चे वीर थे, माताजी आ गई हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों की समझ में आ रही है कि तुलसी एक श्रेष्ठ कवि थे, तुलसी एक श्रेष्ठ कवि थे। अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं, यह क्या किया जा रहा है? मतलब एक सम्मान या आदर दिखाने के लिए प्रयोग किया जा रहा है। ठीक है, जितने भी बड़प्पन दिखाने के लिए, जैसे बड़प्पन दिखाने में क्या होता है कि वह मैं के स्थान पर हम का प्रयोग कर, कर लेते हैं। जैसे कि हम, हम जो है ऐसा कहना होता है कि मैं मीटिंग के लिए जा रहा हूँ, लेकिन बड़प्पन दिखाने के लिए कहते हैं हम मीटिंग के लिए जा रहे हैं। मतलब वहाँ पे अहम भाव का क्या होता है तो थोड़ा सा प्रयोग हो जाता है। तो बड़प्पन भी दिखाने के लिए देखिए यहाँ पे पूरा लिखा गया है, मैं के स्थान पर हम का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो अब बाकी जो चीज़ें हमने बताई जैसे केस, रोम, आंसू, ये सब जिनका शब्द हमेशा बहुधा बहुवचन में ही होता है। ठीक है, बहुवचन के, के स्थान पर एक वचन का प्रयोग। ठीक, इन सबको आप लोग जो है पीडीएफ पूरा क्या किया जाएगा, सेंड कर दिया जाएगा, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनको पढ़, पढ़ लीजिएगा एक बार। ठीक है, जैसे एक चीज़ और, और बता दें, जैसे जाति शब्दों का प्रयोग एक वचन में किया जाता है। जैसे लोहा मजबूत होता है, हीरा सुंदरता की शान है, ठीक है, सोना बहुमूल्य वस्तु है, मुंबई का आम स्वादिष्ट होता है। तो इसमें जाति दिखाने के लिए हमेशा क्या किया जाता है, एक वचन का प्रयोग किया जाता है। एक चीज़ और आप लोगों को बतानी है, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। जैसे जो भी चीज़ें द्रव्य रूप में देखी जा रही हैं, ध्यान से सुनिएगा, जो भी चीज़ें द्रव्य रूप में प्रयोग हो रही हैं, द्रव्य में, द्रव्य में यानी कि तरल अवस्था में, जैसे हुआ पानी, दूध, लस्सी, तेल, घी, ये द्रव्य रूप की जितनी भी वस्तुएं हैं सब किसमें प्रयोग की जाएंगी, एक वचन में प्रयोग की जाएंगी। एक वचन में ध्यान रखना, ठीक है, एक वचन में प्रयोग की जाएंगी। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये जितने भी नियम हमने आज यहाँ पे आप लोगों से डिस्कस किए वो आप लोगों की समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे कुछ प्रैक्टिस के रूप में एग्जाम्पल दिए गए हैं। आइए आ से ए बनाकर, जैसे जैसे बहन का बहनें, आँख आँखें, मेज मेजें, रात रातें, देख रहे हैं ये इन सारी चीज़ों को, बहनें, रात का रातें हो गया, ठीक है, भैंस का भैंसें हो गया, ठीक, इन सारी चीज़ आ से ए बनाने की जितना भी चीज़ हमने यहाँ पे बताया, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा एग्जाम्पल, जैसे कपड़ा का कपड़े, झगड़ा का झगड़े, बच्चा का बच्चे, घोड़ा का घोड़े, इन सारे नियम को हम डिस्कस करके आपसे बताए हैं। छाता का छाते, ये देखिए, ठीक है, बच्चे, आ से ए लगाकर बनाने वाले बहुवचन, जैसे देखिए माला का मालाएं, महिला का महिलाएं बताया, माता का माताएं, सभा का सभाएं, ठीक। आइए देखते हैं एक वचन बहुवचन, ये देखो बच्चा का बच्चे, रसगुल्ला रसगुल्ले, बेटा बेटे, ठीक, इन सब के बारे में यहाँ पूरा दिया गया है, आप लोग इसको एक बार पढ़िएगा, रीड आउट करिएगा। आ से ऊ और औ में ए जोड़कर जैसे बहुवचन बनाने वाले, जैसे मक्खी की मक्खियाँ, इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया। इकारांत वाला शब्द देखिए, मिठाइयाँ, पूड़ियाँ, ठीक है, रीतियाँ, इन सब के बारे में पूरा बताया गया है किस तरीके से लगाया जाता है, इसके बारे में हमने आपको बताया कि जो इकारांत वाले शब्द होते हैं। आइए उनको देखते हैं, जैसे पुड़िया पुड़िया, डिब्बी डिब्बियाँ, नारी नारियाँ, लड़की लड़कियाँ, चिड़िया, ठीक है, इनके बारे में देख रहे हैं, गली गलियाँ, साड़ी साड़ियाँ, ठीक है, इसी प्रकार से चिड़िया चिड़ियाँ, ठीक, ये क्या है इकारांत वाले शब्द, इनके बारे में भी हमने क्या किया आपको डिस्कस किया। और कुछ जो अपवाद के स्वरूप में होते हैं, कुछ ऐसे बन जो इस प्रकार बनते हैं, जैसे छात्र छात्रगण, दर्शक दर्शकगण, मतलब उसमें लगा दिया जाता है, युवा युवा वर्ग, कवि कवि वर्ग, तुम तुम लोग, नेतागण, ठीक है, इन सब का प्रयोग भी जो है क्या किया जाता है, करके बनाया जाता है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं।
इन सारी चीज़ों को आप एक बार देखिएगा हमारे वीडियो को। शुरुआत में जो हमने नियम कानून बताए, फिर इसके बाद ये इन सारी चीज़ें जो यहाँ पे दी गई हैं उनको जो है एक बार पढ़ने की, लगाने की कोशिश कीजिए, या आपके पास कोई बुक होगी वहाँ से पढ़ने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। फिर जो है जब क्वेश्चन करवाया जाएगा तो आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। आइए दिखाते हैं, ये हमारा बिहार पीसीएस का जो है बैच शुरू हो रहा है 25 तारीख से। ये देखिए 25 तारीख से पहला टेस्ट शुरू हो रहा है फुल टेस्ट के रूप में, और जो है लगातार अब इसके जो है पेड क्विज भी कराया जाएगा, लगभग 50 क्वेश्चन पर डे। तो अगर आप लोग जुड़ना चाहते हैं तो बहुत ही मिनिमम प्राइस रखा गया है, आप देख सकते हैं चार सौ रुपया फीस रखा गया है। बीस टेस्ट टोटल कंडक्ट कराए जाएंगे और जिस दिन टेस्ट नहीं है उस दिन टेलीग्राम पर स्पेशल क्विज कराई जाएगी, लेकिन पेड वालों को ही यह क्विज मिलेगी। यह प्रोग्राम पूरे एक महीने चलेगा, यानी कि 25 तारीख से अगर शुरू हो रहा है तो आप देख रहे हैं कि 25 चार 2022 तक यह ख़त्म हो जाएगा। 20 टेस्ट पूरे कंडक्ट करा दिए जाएंगे, प्लस स्पेशल क्विज आपको करवा दिया जाएगा। आप लोग लगे रहिए, जुड़े रहिए, और ये हमारा नंबर दिया गया है, कॉल या व्हाट्सएप के ज़रिए जो है संपर्क करके जुड़ सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो इन चारों नंबरों पे आप संपर्क करके जुड़िए। किस तरीके से जुड़ना है सारी प्रोसेस बता दी जाएगी, ऑनलाइन पेमेंट कैसे आपको करना है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर जो है जुड़ना चाहते हैं तो जुड़िए, शेयर कीजिए इस जो है चैनल को हमारी। यूट्यूब में सबसे बड़ी बात यह है कि आगे बढ़ने का यही है कि जब तक आप लोग सहयोग नहीं करेंगे आगे कैसे बढ़ा जा सकता है। तो आप लोगों का प्यार और सहयोग ऐसे काफ़ी हमेशा से मिला है, मैं उसमें जो है कभी नहीं कहता हूँ। हमारा भी परिवार बढ़े, मैं इसीलिए चाह रहा हूँ। बाकी अगर ये कोर्स कोई लेना चाह रहा है तो ये आप देख रहे हैं पच्चीस तारीख से यह शुरू हो रहा है, आज तेईस तारीख है, पच्चीस तारीख से यह शुरू हो रहा है, तो आप लोग इसको ख़रीद लीजिए। जैसा कि देखिए, ये देखिए पच्चीस तीन से यह शुरू हो रहा है और बहुत ही मिनिमम प्राइस रखा गया है, आप देख रहे हैं, ये देखिए सिर्फ चार सौ रुपये का है, सिर्फ चार सौ रुपया। और जिस दिन टेस्ट नहीं होगा तो पेड क्विज कराया जाएगा, ये देखिए। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और फिर जो नया वीडियो आता है फिर उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे आगे के टॉपिक में हिंदी के। ठीक है, धन्यवाद।